दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है ओप्पो ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं ओप्पो की ब्रांडिंग है। इसका मॉडल नंबर आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है oppo f21s Pro। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है oppo f21s Pro। इस वीडियो में मैं आपको इस डिवाइस का FRP bypass करने का तरीका बताऊंगा, यानी कि डिवाइस का Gmail ID lock, Google account lock remove करने का सबसे लेटेस्ट तरीका बताऊंगा। एक चीज ध्यान दीजिए, ये जो ट्रिक मैं आपको बताने जा रहा हूं, इस ट्रिक को फॉलो करके आप ओप्पो के उन सभी मोबाइल का FRP bypass कर सकते हैं जिसका सॉफ्टवेयर Android 12 या बिल्कुल लेटेस्ट Android 13 से अप टू डेट होगा। चलिए दोस्तों जल्दी से मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है oppo f21s Pro, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि Gmail ID lock है। यहाँ पे ये बॉक्स दिख रहा है ना, तो आपको ये चारों बॉक्स को स्टेप बाय स्टेप चेक करके रखना है। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए, यहां से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए और यहां पे देखिए ये मैसेज आ गया, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे है। अगर इस ऑप्शन को आप ऊपर से स्किप करेंगे ना तो ये देखिए फिर से यहाँ पे ये मैसेज आता है। इस मैसेज का मतलब ये हुआ दोस्तों कि आप अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करें, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ पे डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया, डिवाइस कनेक्ट हो गई। अब यहां से करेंगे नेक्स्ट। कुछ सेकंड और वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Oppo F21s Pro, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि Gmail ID lock है। और ये देखिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है। डिवाइस का FRP bypass करने के लिए यहां आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन एंटर पासवर्ड, यानी कि ये पासवर्ड आपको एंटर करना होगा। तो दोस्तों पासवर्ड हमें नहीं पता है, ध्यान दीजिए पासवर्ड की जगह पे पैटर्न या पिन भी हो सकता है। चूंकि पासवर्ड का ऑप्शन है और पासवर्ड हमें नहीं पता है, तो इस ऑप्शन को हम यहां ऊपर से सिंपल कैंसिल कर देंगे। और अब देखिएगा यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट, ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। ओके, तो अब तो कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस हमारी FRP lock है, क्योंकि डिवाइस का FRP bypass करने के लिए हमें यहां पे इसी डिवाइस का जीमेल आईडी यानी कि ईमेल आईडी कंफर्म करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। तो अब ध्यान से देखिए कैसे इसका FRP bypass करना है। सबसे पहले आप यहां से बैक जाएंगे कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे डिवाइस को आपने वाईफाई से कनेक्ट किया था। ठीक है, यहां पे देख सकते हैं डिवाइस को हमने वाईफाई से कनेक्ट किया है। सिंपल इस नेटवर्क पे क्लिक करेंगे, यहां पे दिखेगा शेयर, शेयर पे क्लिक करें। शेयर के बाद नियर बाई का ऑप्शन दिखता है, नियर बाई पे क्लिक करिए। नियर बाई के बाद आपको सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के बाद आप अलाउ पे क्लिक करें। नीड हेल्प शेयरिंग का ऑप्शन दिखेगा, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करें। कुछ सेकंड वेट करें, कोने में आपको थ्री डॉट दिखेगा, ये रहा थ्री डॉट, आप थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद शेयर आर्टिकल पे क्लिक करें। शेयर आर्टिकल पे क्लिक करते ही शेयर के ये सारे ऑप्शन दिखेंगे। यहां पे दिखता है मैसेज, आप मैसेज पे क्लिक करें। मैसेज के बाद आपको सिंपल न्यू मैसेज पे क्लिक करना है। न्यू मैसेज पे क्लिक करने के बाद ये देखिए टाइप नेम फोन नंबर का ऑप्शन है ना, तो यहां पे आपको टाइप करना है one two one. One two one type करने के बाद सेंड टू वन टू वन का ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक करें तो यहां पे ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट ये मैसेज आ जाएगा। आपको करना क्या, ये सारे मैसेज को सेलेक्ट करना और इसे डिलीट करना है। ठीक है, और यहां पे आपको स्मॉल लेटर में टाइप करना है W W W dot youtube.com। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। मैंने टाइप किया, अब एसएमएस पे क्लिक कर देंगे। एसएमएस पे क्लिक करने के बाद टैप टू लोड प्रीव्यू है, आप इस पे क्लिक करें, कुछ सेकंड वेट करें तो यहाँ पे आपको यूट्यूब दिखेगा। आपको सिंपल यूट्यूब पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा ना, यहाँ पे देखिए यूट्यूब नहीं दिख रहा है, लेकिन फिलहाल यहाँ पे यूट्यूब दिखेगा। आप इस पे क्लिक करें तो आपके डिवाइस में यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। एप्लीकेशन ओपन हो गया। ध्यान दीजिए जो भी परमिशन आएंगे सारे परमिशन को अलाउ करना है। ऊपर की तरफ अकाउंट का ऑप्शन है, अकाउंट पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक करना है सेटिंग पे। सेटिंग के बाद आप क्लिक करें अबाउट पे। अबाउट के बाद आप क्लिक करें यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज पे। तो इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा। यूज विदाउट एन अकाउंट आप इस पे क्लिक करें। उसके बाद नो थैंक्स पे आप क्लिक कर दें। एड्रेस बॉक्स है, एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करें। यहां पे आपको सिंपल टाइप करना है एड रोम, डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं। उसके बाद आप एंटर करें। आपको एक वेबसाइट दिखेगी bypass गूगल अकाउंट 2023, आप इस पे क्लिक करें तो एड रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहां पे देखिए थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन है ओपन सेटिंग का, आप ओपन सेटिंग पे क्लिक करें तो ये देखिए दोस्तों डिवाइस की मेन सेटिंग यहां पे ओपन हो गई। मैं यहां अबाउट फोन पे क्लिक करता हूं, सॉरी अबाउट डिवाइस पे, तो आप देख सकते हैं model number Oppo F21s Pro CPH two four six one और इसका जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों बिल्कुल लेटेस्ट Android 13 से अप टू डेट है। ओके, यहां से हम बैक चलते हैं डिवाइस की सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद ऊपर आइए, ऊपर एक ऑप्शन आपको मिलेगा होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन का, आप इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको क्लिक करना है होम स्क्रीन लेआउट पे। और जैसे ही होम स्क्रीन लेआउट पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस का होम स्क्रीन ओपन हो जाएगा। ध्यान दीजिए ये आपकी डिवाइस का होम स्क्रीन ओपन हुआ है, अभी आपकी डिवाइस अनलॉक नहीं हुई है, ठीक है। जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगी दोस्तों ना, तो ऊपर से जो ये नोटिफिकेशन पैनल है ये प्रॉपर वर्क करने लगेगा। ये सिर्फ आपकी डिवाइस का होम स्क्रीन ओपन है। ओके, अब देखिए यहां पे आपको सेटिंग के बगल में टूल्स दिखता है, टूल्स पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए क्लोन फोन आपको दिखेगा। क्लोन फोन को आप क्लिक करके ओपन कर लें। ये देखिए क्लोन फोन ओपन हो गया। और अब दोस्तों अब इस डिवाइस को मैं साइड में रख लेता हूं, ठीक है। और अब आपके पास होना चाहिए कोई अनदर एंड्रॉइड डिवाइस, किसी भी ब्रांड की एक दूसरी डिवाइस आप ले लें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने एक दूसरी डिवाइस ली है, ठीक है। अब इस डिवाइस में करना क्या है, ध्यान से सुनिए। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो क्लोन फोन एप्लीकेशन है ना, आपको इस डिवाइस में इंस्टॉल करना है। तो इसके लिए सिंपल आप प्ले स्टोर ओपन करें, प्ले स्टोर ओपन करके यहाँ सर्च पे क्लिक करें और यहाँ पे आप टाइप कर दें clone phone. Clone phone type करके सर्च करेंगे ना तो ये देखिए क्लोन फोन, ये रेड कलर का जो एप्लीकेशन दिख रहा है ये वाला एप्लीकेशन आप सिंपल यहां से इसे इंस्टॉल कर लें। ओके, एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया। अब मैं इसे यहां से ओपन कर लूंगा, ठीक है। और ये देखिए दोनों एप्लीकेशन का इंटरफेस सेम है, ध्यान दीजिए। ये न्यू डिवाइस है Oppo F21s Pro और ये मैंने दूसरी यानी कि ओल्ड डिवाइस ली है, ठीक है। तो ये न्यू डिवाइस है ना, तो this is the new phone, आप इस पर क्लिक करें। परमिशंस जो भी आए सारे परमिशन को आपको अलाउ करना है। उसके बाद अदर एंड्रॉइड पे क्लिक करें, यहां पे देखिए ये क्यूआर कोड आ गया। अब ये जो डिवाइस है ओल्ड डिवाइस है, तो this is the old device, आप इस पे क्लिक करें। यहां पे कुछ परमिशंस हैं, तो सारे परमिशंस को मैंने आपको पहले ही बता दिया। अगर परमिशन ऑफ है तो उसे ऑन करें, और अगर आपको अलाउ का ऑप्शन आता है तो सारे परमिशन को आपको स्टेप बाय स्टेप अलाउ करते रहना, ठीक है। तो यहां पे मैंने परमिशन अलाउ किया, यहां पे देखिए स्कैनर आ गया। अब सिंपल इसे आप स्कैन कर लें।
जैसे ही आप स्कैन करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए कनेक्ट हो रही है और यहां पे देखिए डेटा रीड होने लगा। कुछ सेकंड वेट करिए, ये डेटा रीडिंग कंप्लीट हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों डेटा रीडिंग कंप्लीट हुआ और ये देखिए सबके सामने चेक है। आपको सारे को अनचेक करना है। अनचेक करने के लिए सबसे ऊपर वाला जो चेक है ना, आप इसे चेक करिए, उसके बाद यहां से इसे अनचेक करिए। ये देखिए सारा अनचेक हो गया। उसके बाद बिल्कुल लास्ट में आइए, ऐप्स आपको दिखेगा, ऐप्स पे क्लिक करिए, सारे एप्लीकेशन की लिस्ट यहां पे शो करेगी। किसी एक एप्लीकेशन को आपको सेलेक्ट करना है, किसी भी एप्लीकेशन को मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद मैं सिंपल ऊपर से ओके करूंगा, नीचे स्टार्ट मिग्रेशन का ऑप्शन आया, इस पे क्लिक करेंगे और यहां से सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। यहां पे पासवर्ड वेरीफाई करूंगा, ये देखिए सेंडिंग और ये देखिए रिसीविंग। एक एप्लीकेशन जो हमने चेक किया था इस डिवाइस में सेंड हो रहा है और ये देखिए ट्रांसफर कंप्लीट हो गया। अब यहां से हम डन कर देंगे। अब ये जो डिवाइस है इसका वर्क फिनिश, तो इसको मैं साइड में रख लेता हूं। और ये देखिए दोस्तों ट्रांसफर कंप्लीट हुआ तो यहां पे देखिए मिग्रेशन कंप्लीटेड का ऑप्शन आ गया, ठीक है। आपको नीचे से डन कर देना है। और अब मैं बता दूं आपके डिवाइस का FRP कंप्लीटली bypass हो गया। मैं सेटअप करके दिखा देता हूं। बटन गेस्चर का ऑप्शन है, किसी एक को सेलेक्ट करें, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें, इस ऑप्शन को आप सिंपल स्किप कर दें, नीचे से डन पे क्लिक करें, कलर ओएस का ऑप्शन आ गया, गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस Oppo F21s Pro, इसका FRP lock यानी कि Gmail ID lock, Google account lock पूरी तरह से bypass हो गया। और अब जाके दोस्तों आपकी डिवाइस कंप्लीटली अनलॉक हो गई। और ये देखिए नोटिफिकेशन पैनल जो वर्क नहीं कर रहा था, आप देख सकते हैं दोस्तों ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करना बिल्कुल न भूलें। और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.